नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके लिए Science का टेस्ट पेपर लेकर आए हैं, इसीलिए यह video science video test paper है। इसमें आपके लिए 30 क्वेश्चंस का वीडियो सेट किया गया है, जिसमें आपसे Science के वो सिलेक्टेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो लास्ट ईयर हुए एग्जाम्स में सबसे ज़्यादा पूछे गए हैं। ईमानदारी से सॉल्व करते हुए 30 में से कम से कम 20 नंबर लेकर आना है और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में शेयर करना है अपने नाम के साथ में। वीडियो के लास्ट में मैं आपके लिए सारे क्वेश्चंस का रिवीजन भी कराऊंगा, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। बेस्ट ऑफ लक आप सभी के लिए, आपका अच्छा स्कोरिंग रहे इसके लिए। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, ग्लूकोन हा-, ग्लूकेगन हार्मोन डैश से निकलता है। राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। चलिए देखते हैं। तो ग्लूकेगॉन हार्मोन जो है अल्फा कोशिकाओं से निकलता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है अल्फा कोशिकाओं से निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी वस्तु पर घर्षण द्वारा किया गया कार्य निम्न में से कैसा होता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो किसी भी वस्तु के ऊपर घर्षण द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है। ऋणात्मक होता है तभी तो फ्रिक्शन के कारण चीजें रुक जाती हैं, गतिशील रहती, जो धनात्मक होता है, ऋणात्मक मतलब रोक देता है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से समतल प्रतिबिंब द्वारा प्रतिबिंबन बनता है कैसा बताइए। मतलब समतल दर्पण के द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है। राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आभासी ही प्रतिबिंब बनेगा। Right answer option number D. Next question देखते हैं। इनमें से कौन कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग होता है? आपको बताना है कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग कैसा होता है। राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग होता है नीला। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन वसा पाचन एंजाइम है? मतलब हमारी बॉडी में वसा को पाचन करने में सहायता करने वाला एंजाइम कौन सा है बताइए। चलिए देखते हैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा lipase. Option number C question के लिए सही उत्तर हो जाएगा। लाइपेज एक वसा को पाचन करने वाला एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेपर वेट के अंदर आपने देखा होगा, पेपर वेट जो रहता है जिसको आप अपने पेपर के ऊपर रख देते हैं तो उड़ता नहीं है, कांच का एक कंचे जैसा देखने में लगता है। उसके अंदर जो बुलबुले होते हैं उसके चमकने की घटना क्या है, क्यों उसके अंदर के बुलबुले चमकते हैं? चलिए देखते हैं। तो पेपर वेट के वायु, वायु के बुलबुले चमकने की घटना जो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण होती है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कैल्कोसाइट किसका अयस्क है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं। तो कैल्कोसाइट कॉपर का अयस्क है, राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। कैल्कोसाइट कॉपर का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीरीज में जुड़े प्रतिरोध में क्या समान रहता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। चलिए देखते हैं। तो श्रृंखला अर्थात सीरीज में जुड़े प्रतिरोध में धारा जो है वह समान रहती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है सीरीज में जुड़े प्रतिरोधों में धारा समान रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से मनुष्य के मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं बताइए। चलिए देखते हैं। तो मनुष्य के मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं मनुष्य के मुख में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से अदिश राशि कौन सी है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा विभव और धारा, ये दोनों ही अदिश राशियां हैं। राइट आंसर है option number D, A and C both अदिश राशियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से प्रसव के समय कौन सा एंजाइम निकलता है, कौन सा हार्मोन निकलता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो प्रसव के समय रिलैक्सिन हार्मोन निकलता है मादाओं में से, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्लोरीन की संयोजकता कितनी होगी इन चार ऑप्शन में से? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो क्लोरीन की संयोजकता प्लस सेवन होगी, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एच टू ओ टू में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या का क्या मान होगा? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो एच टू ओ टू में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन होगी, राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड गैस डैश को विरंजित करने के लिए प्रयोग की जाती है। विरंजित का मतलब होता है उसका रंग निकालने के लिए। किसको निकालने, किसके रंग को निकालने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड गैस का प्रयोग करते हैं बताइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा जो ऊन रहता है उसके रंग को निकालने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड का गैस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से क्या पता चलता है बताइए। चलिए देखते हैं। तो किसी गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से चाल के बारे में पता चलता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए क्वेश्चन के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है बताइए।
चलिए देखते हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक दशमलव छह गुणित दस के ऊपर माइनस उन्नीस की घात जूल के बराबर होता है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक निम्न में से क्या होता है बताइए। चलिए देखते हैं, तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक टेस्ला होगा। राइट आंसर हो जाएगा option number C. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिका कितनी जोड़ी होती है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिका इकतीस जोड़ी होती हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी क्वेश्चन के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नेत्र का दूर बिंदु कितना होता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो नेत्र का दूर बिंदु अनंत होता है। नॉर्मली आप नेत्र से अनंत पर स्थित वस्तुओं को देख सकते हैं, जैसे चंद्रमा, सूरज, तारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, निम्न में से मस्टर्ड गैस, निम्न में से मस्टर्ड गैस किसके प्रयोग से बनाई जाती है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो मस्टर्ड गैस एथिलीन के प्रयोग से बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लेंस का नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो लेंस का नियम जो है ऊर्जा के संरक्षण पर आधारित है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऊर्जा संरक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से बल आघूर्ण की विमा क्या होगी? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा बल आघूर्ण की विमा M L T M L square T minus two square इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। M L square T minus two square इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं, तो विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम मीटर होता है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक होता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? राइट आंसर क्या है बताइए।
चलिए देखते हैं। तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान 10.5 अप्रॉक्स होता है। अच्छा, ब्लड का पीएच मान क्या होगा? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर ऊर्ध्वपातन का उदाहरण N H four C L है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से दो अशून्य सदिशों का अदिश गुणन कब शून्य होगा? राइट आंसर क्या हो जाएगा आपको बताना है, बताइए। चलिए देखते हैं। तो दो अशून्य सदिशों का अदिश गुणनफल कब शून्य होगा? जब वे लंबवत होंगे। राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question, decimal संख्या 21 को बाइनरी संख्या में बदलना है, क्या होगा? राइट आंसर बताइए। चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा 10101 इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है option number A. Next question देखते हैं क्या पूछा गया है, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है? राइट आंसर क्या है बताइए। चलिए देखते हैं। तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी? तो बेमर श्रेणी जो है, बामर श्रेणी दृश्य स्पेक्ट्रम में पाई जाती है। कृष्ण पिंड के अवशोषण की क्षमता कितनी होती है बताइए। चलिए देखते हैं। तो कृष्ण, पूर्ण कृष्ण पिंड के अवशोषण की क्षमता एक होती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब मैं आपका रिवीजन करा देता हूं सारे क्वेश्चंस का, आप अपना स्कोर जरूर शेयर कर दीजिएगा। ग्लूकेगॉन हार्मोन से, ग्लूकेगॉन हार्मोन डैश से निकलता है, तो अल्फा कोशिकाओं से ग्लूकेगॉन हार्मोन निकलता है। किसी वस्तु पर घर्षण द्वारा किया गया कार्य निम्न में से कैसा होता है? तो ऋणात्मक होता है। समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो समतल द्वारा आभा, समतल दर्पण के द्वारा आभासी प्रतिबिंब बनता है। कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग कैसा होता है? तो कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग नीला होता है। वसा पाचन एंजाइम कौन है? तो लाइपेज वसा पाचन एंजाइम कहलाता है। पेपर वेट में वायु के बुलबुले क्यों चमकते हैं? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण पेपर वेट में वायु के बुलबुले चमकते हैं। निम्न में से कैल्कोसाइट किसका अयस्क है? तो कॉपर का अयस्क है कैल्कोसाइट। सीरीज में जुड़े प्रतिरोध में क्या समान रहता है? तो सीरीज में जुड़े प्रतिरोध में धारा समान रहती है। निम्नलिखित में से मनुष्य के मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो मनुष्य के मुख में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। अदिश राशि कौन-कौन सी हैं? तो विभव और धारा अदिश राशि हैं। प्रसव के समय कौन सा हार्मोन निकलता है? तो रिलैक्सिन हार्मोन निकलता है प्रसव के समय। क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है? तो प्लस सेवन होती है क्लोरीन की संयोजकता।
एच टू ओ टू में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है? तो माइनस वन इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सल्फर डाइऑक्साइड गैस किसको विरंजित करने के लिए प्रयोग की जाती है? तो ऊन को रंगहीन करने के लिए सल्फर डाइऑक्साइड गैस प्रयुक्त की जाती है। गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से क्या पता, क्या पता चलता है? तो चाल पता चलती है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है? तो एक दशमलव छह गुणित दस के ऊपर माइनस उन्नीस की घात के बराबर होता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या है? तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है टेस्ला। मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिकाएं कितनी जोड़ी होती हैं? तो इकतीस जोड़ी होती हैं। नेत्र की दूर बिंदु का कितना मान होता है? तो नेत्र की दूर बिंदु का मान अनंत तक होता है। मस्टर्ड गैस किसके प्रयोग से बनाई जाती है? तो एथिलीन के प्रयोग से बनाई जाती है। दो अशून्य सदिशों के अदिश गुणनफल कब शून्य होंगे? जब वे लंबवत हों तब शून्य होंगे। डेसिमल संख्या 21 को बाइनरी संख्या में 10101 लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है? तो बैमर श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है। पूर्ण कृष्ण पिंड अवशोषण क्षमता कितनी होती है? तो एक होती है पूर्ण कृष्ण पिंड की अवशोषण क्षमता। लेंस का नियम किससे संबंधित है? तो ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंधित है। विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है। निम्नलिखित में से बल आघूर्ण की विमा क्या होगी? तो M L square T minus two square बल आघूर्ण की विमा होगी। विशिष्ट ऊष्मा का प्रतिरोध क्या होगा? तो ओम मीटर इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच क्या होगा? तो दस दशमलव पांच मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच होगा। ऊर्ध्वपातन का उदाहरण क्या है? तो N H four C L इस क्वेश्चन के लिए सही उत्तर हो जाएगा। यह एक ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है। दोस्तों, आपसे सरप्राइज क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रिवॉल्वर का और हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। ये आपका Science का टेस्ट वीडियो, आपने इसमें कितना स्कोर गेन किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे आपको हमारे चैनल के सारे नोटिफिकेशन मिले। चैनल पर दिन भर में तीन वीडियो अपलोड होते हैं, एक सुबह छः बजे, एक सुबह दस बजे और एक शाम को सात बजे। इन तीनों वीडियो के नोटिफिकेशन जब आप चैनल सब्सक्राइब करेंगे तभी आपको मिल पाएंगे। दोस्तों, चैनल पर पच्चीस सौ से ज़्यादा वीडियो अपलोडेड हैं जनरल अवेयरनेस, Science और करंट अफेयर्स के। आप किसी भी टॉपिक में अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप हमें वीडियो आप हमसे वीडियो मंगा सकते हैं, हम आपको आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। आप टॉपिक का नाम लिखकर कमेंट शेयर करिए, हम आपके लिए लिंक शेयर कर देंगे। चैनल पर लाइव क्लास अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। पर डे फ्री लाइव क्लासेस हैं, आप हमारे चैनल पर आकर लाइव क्लास पढ़ सकते हैं। अगर आप लाइव क्लास पढ़ना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करें, हम आपके कमेंट पर लाइव क्लास का लिंक जो है शेयर कर देंगे, जिसको ज्वाइन करते हुए आप लाइव क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो जो भी आपका कमेंट है ज़रूर शेयर करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को एज अ चैलेंज शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल से जुड़े रहिएगा, जिससे आपको पर डे इसी प्रकार के टेस्ट वीडियो मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।